Hello and warm welcome to Tuition Wala Foundation. So बच्चों, आज का जो ये वीडियो है आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आप क्लास 9, 10th, 11th, 12th या आपने 12th पास कर लिया है और आपका टारगेट है कि भाई आप एक इंजीनियर या फिर डॉक्टर बने, तो डेफिनेटली इस वीडियो को आपको क्या है पूरा जरूर और जरूर देखना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो, मैं तुमको एक कोर्स के बारे में बताना चाहता हूँ इस वीडियो में, जो कि कोटा का सबसे बेस्ट कोर्स हम कह सकते हैं और सबसे अफोर्डेबल भी कह सकते हैं। देखो ध्यान से देखो, जो कोर्स है वो है amrit course. Amrit course, और इसको लॉन्च किया गया है मोशन की तरफ से। तो जो मोशन ने इस कोर्स को लॉन्च किया है उसकी कुछ खास बातें हैं जो आपको जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो, मोशन में आपको पता होगा कि भाई NV sir हैं और इन्होंने पूरा जो अपना एम्पायर है वो खड़ा किया हुआ है। तो अब बात यह आती है कि भाई amrit course में ऐसा क्या है कि कोर्स तो लगभग सभी के द्वारा आ रहे हैं, लेकिन इस amrit course में एक बहुत खास बात है। इसमें एक बहुत खास बात है। क्या खास बात है? देखो, अगर आप 9th 10th में हो तो ये ऑब्वियस सी बात है कि भाई आप आगे जाके क्या है 11th में आने वाले हो। ऑब्वियस सी बात है कि 11th आने वाले हो। तो आज जो जानकारी आपको कुछ समय बाद पता चलने वाली वो आपको आज ही पता चल जाए तो वो ज़्यादा बेटर है। तो देखो, अभी amrit course में जेई वाले बच्चों के लिए, मतलब जो बच्चे आईआईटी जेई का एग्जाम देंगे और जो बच्चे नीट का एग्जाम देंगे, उन बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा स्टेप उठाया है। अब देखो स्टेप क्या उठाया है, स्टेप ये उठाया है कि जो बच्चे 11th में हैं, जो बच्चे 12th में हैं, या जो बच्चे क्या है जिन्होंने 12th पास कर लिया है, कोई भी बच्चे हैं जो जेई की तैयारी करना चाह रहे हैं या फिर नीट की तैयारी करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए जो फीस है वो बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल कर दी है। बहुत ज़्यादा, जितने में तुम एक जीन्स खरीदते हो उतने ही तुम्हारी क्या फीस कर दी है। अगर हम 11th की फीस की बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ 999। अगर 12th की फीस की बात करते हैं तो सिर्फ 1499 एंड 1499। और ये सोच के देखो कि भाई पूरा कोर्स इतने कम पैसे में तुमको मिल जाएगा। तो जो टारगेट है, जो एक टारगेट है कि भाई इंडिया में जो एजुकेशन है, जो क्वालिटी एजुकेशन है, उसको बहुत अफोर्डेबल बनाया जाए, तो वो स्टेप मुझे लगता है कि आज NV sir ने कर दिया है और बहुत अच्छा स्टेप है। क्योंकि अदर प्लेटफॉर्म अगर हम कंपेयर करते हैं तो भाई अदर प्लेटफॉर्म पे जो कोर्सेस हैं वो इन कोर्सेज के कंपेरिजन में कॉस्टली कह सकते हैं, लेकिन अदर प्लेटफॉर्म पर भी सही हैं, बट ये जो कोर्सेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं भाई बहुत सस्ते कोर्स हो गए हैं।
और इनकी जो वैलिडिटी रखी गई है वो रखी गई है 31 मार्च, 11th वाले बच्चों के लिए रखी गई है 31 मार्च 2024। और जो बच्चे 12th में हैं या फिर 12th पास हैं उनके लिए रखा गया है, अगर कोई बच्चा जेई एडवांस दे रहा है तो उसके लिए रखा गया है जेई एडवांस 2024। मतलब जब तक जेई एडवांस 2024 नहीं हो जाता है तब तक ये कोर्स क्या है, वैलिड रहेंगे। आप वीडियोस वगैरह सब कुछ अच्छे से देख सकते हो। या फिर जो बच्चे नीट का एग्जाम दे रहे हैं तो उनके रखा गया नीट 2024, मतलब जब तक नीट 2024 नहीं हो जाता है तब तक आप क्या है, कोर्स से अच्छे से पढ़ सकते हो। अब देखो ये तो सबसे अच्छी बात होगी कि भाई बहुत अच्छा किया इन्होंने और बहुत अच्छा स्टेप है। अब बात ये आती है कि क्या हमको इस कोर्स को लेना चाहिए, क्या हमको इस कोर्स को लेना चाहिए? तो मैं कहूंगा कि इस कोर्स को आपको जो बाई है डेफिनेटली करना चाहिए। क्यों करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, ध्यान से समझना। करना इसलिए चाहिए क्योंकि जो कोटा के टॉप टीचर्स हैं, जो भी कोटा के टॉप टीचर्स हैं वो आपको पढ़ाने वाले हैं। क्योंकि आपको पता है कि जो मोशन कोचिंग है वो आपकी कोटा में है और लाखों की संख्या में बच्चे क्या है ऑफलाइन कोचिंग में पढ़ने के लिए यहाँ जाते हैं, हर साल जाते हैं। और अगर तुमको घर बैठे कोई व्यक्ति सिर्फ 999 रुपये में, सिर्फ 1499 रुपये में घर बैठे पढ़ने का मौका दे रहा है तो इस मौके का फायदा उठाओ और जो अपना सपना है डॉक्टर इंजीनियर बनने का वो क्या पूरा करो। अब तुम ये नहीं कह सकते हो कि भाई हम गरीब थे इसलिए हम डॉक्टर इंजीनियर नहीं तैयारी कर सकते हैं, सिर्फ अमीर ही कर सकते हैं। तो ये बहानेबाजी अब नहीं चलने वाली है, क्योंकि सिर्फ अमीर का बच्चा डॉक्टर इंजीनियर नहीं बनेगा, अब गरीब का भी बच्चा डॉक्टर इंजीनियर बनेगा अगर वो पढ़ना चाहता है। देखो समस्या हर किसी के जिंदगी में है, अलग अलग टाइप की समस्या है, लेकिन अब डिसाइड तुमको करना है कि उन समस्याओं से आगे निकलना है या सिर्फ ये सोचना है कि समस्या है। समस्या देखोगे तो अपना गोल नहीं दिखाई देगा और गोल देखोगे तो समस्या नहीं दिखाई देगी। इसका मैं तुमको एक एग्जाम्पल भी देता हूं, तुम खुद सोच के देखना और तुम मुझको बताओ तुम्हारा क्या स्टेप होगा। एक सिंपल सा क्वेश्चन तुमसे मैं पूछ रहा हूं। जैसे सपोज करो तुम्हारे घर में चोर घुस आया, तुम्हारे घर में एक चोर घुस आया। अब जब चोर घुसने आएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि वो तो चोरी करने आएगा ना। जब चोरी करने आएगा तो वो क्या करेगा, चोरी करने के लिए पूरा प्रयास करेगा। अब सपोज करो कि तुम्हारी मम्मी है, तुम्हारी मम्मी है, अब उनकी गर्दन पर चोर ने रख दिया छुरा।
चोर ने रख दिया छुरा, तो तुम क्या करोगे? तो तुम क्या करोगे भाई? चोर है और यहां तुम खड़े हुए हो, ये तुम हो, ये तुम हो जहां तुम खड़े हो, तुम देख रहे हो कि भैया चोर ने छुरा लगा दिया है, मार मुर देंगे, तो तुम क्या करोगे? तो तुम बिना कुछ सोचे हुए अपनी जो मम्मी है उनकी क्या करोगे? सुरक्षा करोगे। करोगे नहीं करोगे? तुमको भले ही ये पता हो कि चोर के हाथ में क्या हथियार है, लेकिन तुम बिना कुछ सोचे सबसे पहला स्टेप यही लोगे, कैसे भी करके अपनी मम्मी को हम बचा लें, यही तो करोगे। और जब तुम ये क्यों कर रहे हो? क्योंकि तुमको पता है कि भाई मम्मी ने हमको जिंदगी भर पाला है, मम्मी नहीं होगी तो खाना कौन देगा, कौन खाना सुबह बनाएगा, ये हमको पता है, हमारा उनसे लगाव है, हम उनको जानते हैं। तो जब हम किसी चीज़ को चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, ज़्यादा सोचते नहीं हैं, हम क्या करते हैं, उस चीज़ को अपने साथ रखना चाहते हैं। तो सेम उसी तरीके से यदि हम वास्तव में, अगर हम वास्तव में डॉक्टर बनना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि भाई हम डॉक्टर बने, हम वास्तव में चाहते हैं कि भाई हम इंजीनियर बने, तो फिर हम इस चीज़ के लिए ये नहीं देखेंगे कि कितने घंटे पढ़ना है, किसका कोर्स लेना है, सही है कि नहीं है। सिर्फ एक गोल होगा कि भाई हमको एक कोर्स लेना है, एक अच्छा कोर्स लेना है, और उसके बाद उस कोर्स को लेने के बाद अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाना है, यही तो हमारा टारगेट होगा। तो बस अगर गोल डिसाइड होगा तो प्रॉब्लम नहीं दिखाई देगी, और अगर गोल डिसाइड नहीं होगा तो प्रॉब्लम तुमको क्या है, दिखाई देगी। तो इसलिए गोल पर डिसाइड करो कि भैया गोल क्या करना है, क्या हमको वास्तव में इंजीनियर डॉक्टर बनना है या नहीं। अगर बनना है तो डेफिनेटली ये बेस्ट कोर्स है तुम्हारे लिए, जो कोटा के टीचर के द्वारा तुम्हारे लिए आया हुआ है और तुम ले सकते हो। अब कुछ बच्चे पूछेंगे सर बाई कैसे करना है, बाई कैसे करना है। तो जो भी बच्चे कोर्स को बाई करना चाहते हैं वो क्या करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं। उनको मैं क्या कर देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ। तो आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो वैसे ही आप क्या है, कोर्स तक क्या है पहुंच जाएंगे और कोर्स को आप क्या कर सकते हैं, बाई कर सकते हैं। अब देखो जो भी बच्चे कोर्स को बाई करना चाह रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी ये है कि उनको 500 रुपीज मिलने वाले हैं। अब तुम सोचोगे भाई कैसे मिलने वाले हैं, समझना ध्यान से। तो देखो आपको एक कोड यूज करना है TW500, आपको एक कोड यूज करना है TW500। जब आप ये कोड ये यूज करेंगे TW500 तो क्या होगा, आपको मिलेंगे 500 पॉइंट्स।
आपको मिलेंगे 500 पॉइंट्स, जो कि इक्विवेलेंट होंगे ₹500। तो जैसे क्या होता है, आपने कोर्स ले लिया, अब कोर्स लेने के बाद कोई और स्टडी मटेरियल जो कि ऐप पर अवेलेबल है, जैसे कोई टेस्ट सीरीज है या मान लो कोई स्टडी मटेरियल है जो तुमको पसंद आया है और तुम लेना चाहते हो, तो क्या होगा, जो भी उस स्टडी मटेरियल का या टेस्ट सीरीज का जो भी प्राइस होगा उसमें आपके जो 500 होंगे, इनको अगर आप यूज करोगे तो वो 500 रुपीज आपके क्या कम हो जाएंगे। तो कह सकते हैं कि भाई अगर हमको बाई करना ही है तो क्यों ना हम TW500 course क्या यूज कर लें और अपना बेनिफिट उठा लें। क्योंकि कई बार होता है कि भाई जब हम एक कोर्स बाई करते हैं और हमको कुछ और अदर चीज़ें अच्छा लगता है तो भाई हम चाहते हैं भाई और भी चीज़ें हम ले लें, जैसे टेस्ट सीरीज ले लें, कम से कम अपनी टेस्ट की प्रैक्टिस कर लेंगे। तो टेस्ट सीरीज लेना चाहोगे तो फिर तुम्हारे पास कुछ प्राइस आएगा, जब प्राइस आएगा तो तुम कैसे उसमें ऑफ पाओगे, तो कोड को यूज किया होगा तो उनको 500 पॉइंट्स मिल गए होंगे, वो 500 रुपीज़ के इक्विवेलेंट होंगे, तो वहां पे आपके 500 रुपीज़ क्या ऑफ हो जाएंगे। तो इसलिए कोड का यूज कर सकते हो। और बच्चों अपनी प्रिपरेशन जब भी कर रहे हो, जब भी अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो तो ध्यान रखना है कि तुम्हारी जो प्रिपरेशन है उसमें जो सबसे बड़ा बेस होता है वो होता है 11th और 12th की स्टडी। तो सबसे पहले जब कोर्स कोई भी स्टार्ट होता है तो उसमें जो 11th 12th की स्टडी है उसको क्या है, बेस रखा जाता है। तो जब भी आपका कोई भी चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, चाहे आप कहीं भी पढ़ रहे हो, चाहे आप ऑनलाइन कोर्स में पढ़ रहे हो, चाहे आप अपने स्कूल में पढ़ रहे हो, तो एटलीस्ट 11th 12th की स्टडी जो बेसिक वाली होती है उस पर जरूर और जरूर फोकस करना है, because यही चीज होती है जो आपके बेस को स्ट्रांग बनाता है। अदरवाइज फिर आपको क्या होगा, प्रॉब्लम होगा। तो इसलिए अपने बेस को बहुत ज्यादा अच्छे से स्ट्रॉन्ग रखना है। तो बच्चों ये ओवरऑल कंप्लीट डिटेल हो गई है आपके amrit course की। और आपको ये NV sir का amrit course कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और ये इंडिया का सबसे अफोर्डेबल कोर्स है जहां पर कोटा की टॉप फैकल्टीज आपको क्या है पढ़ा रही हैं। तो चलिए बच्चों आज के वीडियो यहीं एंड करेंगे, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.